नाम द्रहार उने का दिया कि इस पर तो जमराज के दुद्द चहुंक गए, नाम जब करना ही जीव का सबसे बड़ा धर्म है, इसकी क्या महिमा है चला समझाईए, इसकी महिमा बताईए तो कहता है, अब प्रत्यक्षे किन प्रमार में क्या बताऊं है, तो लोग देख करके आएवना. नाम चार्म आत्मयम हरह पश्यत पुत्र कहा, अजामिलों चेन महीं वऔ, नृत्तपा具 पुच्यत पुत्र कहा है, मेरे पुत्रों, मेरे दूतों, हरह नाम जब करमार हो, नाम जब करके बताह थो मेरे पुत्र समय नाम लेकर मृत्व पास समुक्त हो गया, अब इस से जादा प्रमार क्या हो गया, प्रमार तो लाफ पर लाता है, बहुर बहुत है, लेकिन तुम लोगों के लिए इस से प्रत्यक से और जादा क्या प्रमार हो गया, प्रस्यता मतलब बिचार, बिचार करो बारों बार, देख देखो नाम उचारण महात्मिन, भगवान के नाम उचारण में कितनी शक्ती है, कितना पावर फोले साधन, जरा विचार करो, तुम लोग लेख करके आये हैं। अजामिलो अपी, अजामिल भी, जिसके विशेन तुम लोग को इतना अक्रोष हो रहा है, उस पापी को छुड़ा दिया गया, ये कर दिया गया, वो कर दिया गया, तो क्यों छुड़ा दिया गया? नायन नाम उचारण करने से शुरा दिया गया है, तो देखो नाम उचारण की महिमा, तो क्या मैं ज़ादा प्रवसर करो? पस्यता हे मेरे बुत्रों बड़े प्यार से सम्मुधित करके कर रहा है, बेटा, भगवन नाम उचारण की महिमा ज़ा विचार करो, तो मृत्व पास से शुट गया आजावे, क्यों नाम उचारण से, कोई मृत्व से लड़ करके, कोई जोग करके, साधन करके, तपस्या करक आज तो जीपने तपस्या चाहते हुए सब मरे की नहीं, तो मराज जी उठा कम लेगा, तो तपस्या तो नहीं लेगा है, मतलब मरे, तो ये है धर्ग और प्रत्यक्षिस का प्रमार।